तो गाइज़ यहाँ पे अगर आप सभी लोगों को गूगल मीट के एप्लीकेशन में इस तरीके से प्रॉब्लम आती है, no such meeting इस तरीके से लिखा रहता है, अगर आप गूगल मीट एप्लीकेशन यूज़ करते हैं या तो फिर किसी भी मीटिंग को अटेंड करते हैं तो आपको इस तरीके से no such meeting करके प्रॉब्लम आती है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा कि कैसे आपको इसको सॉल्व करना है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेनी है। तो यहाँ पे आप सेटिंग को ओपन करेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करनी है और यहाँ पे आपको सर्च बार पे गूगल मीट लिख के सर्च कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जब ये एप्लीकेशन यहाँ पे आएगा कुछ इस तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ, तो उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज पे जाना है और इसका डाटा सबसे पहले आपको क्लियर कर लेनी है। डाटा क्लियर करने के बाद आपको कुछ सेटिंग्स और करनी होगी। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन परमिशन पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे आप अपने फ़ोन का कैमरे का माइक्रोफोन का परमिशन दे दीजिए ताकि ये जो एप्लीकेशन है वो आपके फ़ोन का कैमरा यूज़ कर सके, माइक्रोफोन यूज़ कर सके, आपका डिवाइस यूज़ कर सके। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है ये वाला सेटिंग दिखाई दे रहा है आपको रेस्ट्रिक्टेड डाटा यूसेज का, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको वाईफाई और मोबाइल डाटा का ऑप्शन आएगा, तो इन दोनों ऑप्शन को आपको इनेबल कर लेनी है और यहाँ पे आपको ओके कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है कुछ भी सेटिंग नहीं करनी है, बस आपको इसको इस तरीके से सेटिंग कर लेनी है और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि दोस्तों जब भी आप मीटिंग ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपके फ़ोन में नेटवर्क होना चाहिए, तभी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।